नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा चैनल और मैं हूं अनूप श्रीवास्तव। दोस्तों, आज बात करते हैं रायबरेली की। जी हां, उत्तर प्रदेश की रायबरेली लोकसभा सीट, वो इसलिए कि यहां से Congress की पूर्व अध्यक्षा Sonia Gandhi ने विदाई ले ली है। जी हां, Sonia Gandhi ने कल जयपुर में राज्यसभा सीट के लिए अपना नामांकन कर दिया। नामांकन करते वक्त उनके साथ राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, खड़गे और अशोक गहलोत सहित सचिन पायलट जैसे तमाम नेता और कार्यकर्ता मौजूद थे। और इसी के साथ गांधी परिवार की विदाई हो गई। raibareilly seat जो Congress की परंपरागत सीट रही है उन्नीस सौ बावन से, जब उन्नीस सौ बावन में इंदिरा गांधी के पति स्वर्गीय फिरोज गांधी ने चुनाव लड़ा था और यहाँ से चुनाव जीता था। अब सवाल ये उठता है कि अमेठी के हारने के बाद, जब पिछली बार राहुल गांधी स्मृति ईरानी से अमेठी की सीट हार गए थे, उसके बाद वो केरल चले गए थे, वायनाड से चुनाव लड़कर वो सांसद बने थे, तो पहले अमेठी और फिर अब रायबरेली, तो क्या Congress का आखिरी स्तंभ भी, स्तंभ भी ढह गया उत्तर प्रदेश से? और अब ये गांधी परिवार की जो परंपरागत सीट रही है रायबरेली और अमेठी, क्या अब यहाँ से गांधी परिवार का कोई सदस्य चुनाव लड़ेगा या नहीं लड़ेगा? इस पे हम चर्चा करेंगे और इसलिए आप हमारे वीडियो के साथ बने रहिए, अंत तक बने रहिए। इस पे आते हैं, लेकिन पहले बात कर लेते हैं कि Sonia Gandhi जो राज्यसभा जा रही हैं उसकी वजह क्या है और गांधी परिवार से कौन-कौन राज्यसभा गया है। तो Sonia Gandhi गांधी परिवार की दूसरी सदस्य हैं जो राज्यसभा जा रही हैं और उनकी जो सास थी इंदिरा गांधी, स्वर्गीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी, वो उन्नीस सौ सड़सठ में उत्तर प्रदेश से राज्यसभा के लिए चुनी गई थी और तीन साल वो सदस्य रही राज्यसभा की और वो रायबरेली से ही चुनी गई, वो राज्यसभा के लिए से अपना उन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत की। और Sonia Gandhi में फ़र्क ये है कि उनकी जो बहू Sonia Gandhi है वो अपने करियर का उत्तरार्ध में वो राज्यसभा जा रही हैं। माना यह जा रहा है कि Sonia Gandhi, जिन्होंने पहले ही अनाउंस कर दिया था, दो हज़ार उन्नीस में ही अनाउंस कर दिया था कि वो अब सक्रिय राजनीति से विदा ले रही हैं, लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगी, तो लेकिन दूसरी वजह यह भी मानी जा रही है कि उनका स्वास्थ्य, जाहिर सी बात है कि स्वास्थ्य कारणों की वजह से Sonia Gandhi सक्रिय राजनीति से दूर हो रही हैं और साथ ही साथ उन्होंने लोकसभा चुनाव नहीं लड़ने का फैसला किया, इसलिए उन्होंने raibareilly seat छोड़ दी एक तरह से और राज्यसभा की सदस्यता उन्होंने ले ली है। सदन में उनकी उपस्थिति मौजूद रहे, बरकरार रहे और उनकी उपस्थिति जो है वो न सिर्फ Congress के बाकी सदस्यों को संबल प्रदान करेगी बल्कि अतिरिक्त ऊर्जा भी प्रदान करेगी और एक तरह से एक गार्जियनशिप जो है वो बरकरार रहेगा, बना रहेगा संसद में। Congress के जो भी सदस्य दोनों सदनों में मौजूद रहेंगे।
अब सवाल था कि रायबरेली से Sonia Gandhi 2004 से सांसद रही, 20 साल तक वो सांसद रही यहाँ पर। 2004 का भी चुनाव जीता, 2009 का भी चुनाव जीता, 2014 का भी चुनाव जीता, 2019 का भी चुनाव जीता। और 2014 जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का औरा सामने आ गया, उस लहर में भी, BJP की लहर में भी आ, Sonia Gandhi ने जीत हासिल की। रायबरेली की सीट Sonia Gandhi के के खाते में दर्ज हुई। आ, ये अलग बात है कि मतों का अंतर थोड़ा बहुत ज़रूर कम हो गया और अमेठी की सीट Congress हार गई, लेकिन रायबरेली की सीट जो है उनके पास बनी रही। और अभी भी जो सीट शेयरिंग की बात चल रही है समाजवादी पार्टी के साथ उनकी, उसमें रायबरेली और अमेठी दो ऐसी सीटें हैं जो समाजवादी पार्टी बिना कहे Congress को ऑफर करती रही है। मुलायम सिंह के समय से ही आ, समाजवादी पार्टी यहाँ पर अपने कैंडिडेट नहीं खड़ा करती है। तो अब आते हैं सवाल पर कि Sonia Gandhi के विदाई के बाद, Sonia Gandhi के जाने के बाद जो तीसरी पीढ़ी है Congress पार्टी की, क्या वो चुनाव लड़ेगी या नहीं लड़ेगी? पहली पीढ़ी इंदिरा गांधी की थी। इंदिरा गांधी ने यहाँ पर तीन बार चुनाव जीता, उन्नीस सौ सड़सठ में जीता चुनाव, उन्नीस सौ इकहत्तर में जीता चुनाव, उन्नीस सौ अस्सी में जीता चुनाव, लेकिन 1977 में राजनारायण ने उनको यहाँ से चुनाव हरा दिया था कोर्ट के जरिए। तो तीन बार उनकी सास भी यहाँ से इलेक्शन लड़ चुकी हैं, उसके बाद से ये परंपरागत सीट रही है। तो अब ये सवाल उठाया जा रहा है कि क्या rahul gandhi की जो भारत जोड़ो यात्रा अब उत्तर प्रदेश में प्रवेश करने वाली है, तो क्या एक बार फिर से जो तीसरी पीढ़ी है rahul gandhi, प्रियंका गांधी और सुगबुगाहट तो varun gandhi के बारे में भी है, तो राहुल और प्रियंका क्या रायबरेली और अमेठी से चुनाव लड़ेंगे? Sonia Gandhi ने अपना पहला चुनाव अमेठी से ही लड़ा था, अगर आपको याद हो तो। तो जो जिले के कार्यकर्ता हैं और जो जिला अध्यक्ष हैं पंकज, उनका कहना है कि आ, बिल्कुल चुनाव लड़ेंगी। प्रियंका गांधी जो है रायबरेली से चुनाव लड़ेंगी, उसकी तैयारियां शुरू हो गई हैं और इस बात की पूरी पूरी संभावना है कि वो अपनी मां की विरासत संभालेंगी, क्योंकि Sonia Gandhi की अनुपस्थिति में प्रियंका गांधी यहाँ पर आती रही हैं रायबरेली। साथ ही साथ ये भी चर्चा है कि rahul gandhi भी अमेठी से चुनाव लड़ सकते हैं और हो सकता है कि वो दो सीटों से चुनाव लड़े, वायनाड से भी लड़े और अमेठी से भी लड़े, जैसा कि उन्होंने पिछली बार किया। इसकी वजह ये मानी जा रही है, लेकिन इसके पीछे एक इंतज़ार भी है। वो इंतज़ार इस बात का है कि rahul gandhi की यात्रा जब उत्तर प्रदेश में प्रवेश कर जाएगी और उसके बाद चंदौली वाराणसी होते हुए और सुल्तानपुर होते हुए जब वो रायबरेली पहुंचेगी, तो रायबरेली और अमेठी में rahul gandhi की भारत जोड़ो का यात्रा, भारत जोड़ो यात्रा का किस तरह से स्वागत किया जाता है, कितनी भीड़ उमड़ती है, कैसा खैर मकदम होता है, इस बात पर भी डिपेंड करता है कि rahul gandhi चुनाव अमेठी से लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे। लेकिन उम्मीद ये की जा रही है कि ये दो सीटें जो गांधी परिवार से बेहद करीबी रिश्ता रखती हैं और गांधी परिवार के चलते इन दोनों सीटों का की पहचान जो है पूरी दुनिया के राजनीतिक मंच पर रही है, तो इन दोनों सीटों से rahul gandhi और प्रियंका गांधी जरूर चुनाव लड़ेंगे।
अब ये फैसला इसी महीने होना है और इस फरवरी के आखिरी तक ये फैसला हो जाना है। और जो प्रदेश अध्यक्ष हैं अजय राय, उनका ये कहना है कि राहुल और सोनिया के लिए, राहुल और प्रियंका के लिए उत्तर प्रदेश की कोई भी सीट वो उनके लिए फ्री है और जहां से वो लड़ना चाहे चुनाव लड़ सकते हैं और Congress का बच्चा बच्चा, Congress का एक एक कार्यकर्ता उनकी जीत के लिए अपने पूरी जान लगा देगा। लेकिन ये तय है कि रायबरेली जो कि परंपरागत सीट है Congress की, उस पर Congress के गांधी परिवार का ही कोई चुनाव लड़ेगा। बगल में अमेठी है, अमेठी से रा-, राहुल गांधी चुनाव लड़ेंगे। इसका फैसला आगे एक हफ्ते दस दिन में हो जाएगा। इसके साथ ही साथ varun gandhi के भी चुनाव लड़ने की सुगबुगाहट हो रही है सुल्तानपुर से। गौरतलब है कि varun gandhi अभी BJP में हैं और चचेरे भाई हैं राहुल और प्रियंका के, आपको पता है। तो varun gandhi को भी ये संभावना जताई जा रही है कि सुल्तानपुर से वो चुनाव लड़ सकते हैं, जहां से उनकी माताजी मेनका गांधी सांसद हैं। या अगर सुल्तानपुर से चुनाव नहीं लड़े तो वो पीलीभीत से चुनाव लड़ सकते हैं और गठबंधन उनको सपोर्ट कर सकता है। लेकिन इसमें एक पेंच ये फंसा है कि अभी varun gandhi की मुलाकात पिछले दिनों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से हुई थी और माना जाता है कि जो वो लगातार अपनी पार्टी पर हमलावर रहे हैं, BJP पर, और जिस तरह के उन्होंने पोस्ट किए हैं और जिस तरह से उन्होंने अपनी असहमति जताई कुछ मामलों पर, उसको लेकर उन्होंने अपनी सफाई पेश की प्रधानमंत्री के सामने और उन्होंने कहा कि मैंने किसी व्यक्तिगत नेता, किसी भी नेता के ऊपर कोई व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं की और मैंने कोई व्यक्तिगत प्रहार नहीं किए, मैंने सिर्फ कुछ मुद्दों से जिनसे मेरा मतभेद था उनको मैंने अपना जाहिर किया। तो अब ये देखना दिलचस्प होगा कि varun gandhi को टिकट मिलता है कि नहीं मिलता है, क्योंकि BJP में एक बात और है कि एक ही परिवार से दो लोगों को टिकट नहीं मिल सकता। तो या तो मेनका गांधी को टिकट मिलेगा या तो varun gandhi को मिलेगा। varun gandhi को मिलेगा टिकट तो varun gandhi सुल्तानपुर या फिर पीलीभीत से वो उम्मीदवार हो सकते हैं BJP के। और अगर BJP ने उनको टिकट नहीं दिया तो माना यह जा रहा है कि इंडिया गठबंधन की तरफ से वो उम्मीदवार हो सकते हैं, या जहां से वो चुनाव लड़े, अगर सुल्तानपुर से लड़े तो, पीलीभीत से लड़े तो, तो वहां पर इंडिया गठबंधन अपना कोई उम्मीदवार शायद नहीं खड़ा करेगा। तो बड़ा ही दिलचस्प है Congress की तीसरी पीढ़ी को लेकर, varun gandhi हों चाहे rahul gandhi हों चाहे प्रियंका गांधी को हों, सबकी निगाहें लगी हैं उत्तर प्रदेश की इन चार खास सीटों पर, रायबरेली, अमेठी, सुल्तानपुर और पीलीभीत। नजरें हमारी भी लगी हुई हैं, आप भी हमारे साथ बने रहिए। जो भी अपडेट आएगा हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप अपना प्यार और स्नेह बनाए रखिए, हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।